अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आई होप कि आप सब खैरियत से होंगे। तो आज हम Sociology को देखेंगे। तो इस टॉपिक को कवर करने से पहले हम इसके पास पेपर्स को देखते हैं। ये है CSS 2021 Sociology, इसका क्वेश्चन नंबर है 7। Discuss the strength and limitations of the three methods of data collection for social researchers, qualitative, quantitative and mixed methods. ये आया, ये क्वेश्चन है 2021 में, ठीक हो गया। इसके बाद ये आया 2020 में। ये देखिए, difference between qualitative and quantitative way of studying any social phenomena. Elaborate by giving an example of each appropriate approach and how that can be inquired. ठीक हो गया। उसके बाद ये 2016 में भी आया, उसके अलावा भी आया। मैंने जस्ट मेजर क्वेश्चन को आपके साथ डिस्कस किया। Which type of research by objective are commonly being used by NGOs and explain these types of research with suitable examples. इसके अलावा एक दो और पेपर थे, मैंने अभी ओपन नहीं किया। तो इसको पहले आप देख लेंगे क्वेश्चन में वो क्या चीज़ पूछ रहा है। अच्छा, मेथड्स होते हैं रिसर्च के Sociology में, होते हैं qualitative, quantitative and mixed methods. ये क्या होते हैं, इनके का क्या Advantages डिसएडवांटेजेस हैं और इसका बेसिक कंसेप्ट क्या है, उसको हम इसमें इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो काइंडली अगर आपने चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब कर लें ताकि नेक्स्ट भी आप तक वीडियोस पहुंचती रहें। तो ये सबसे पहले मैं आपको सिंपल वर्डिंग में बता दूं, अदरवाइज आप इसको स्टडी भी कर सकते हैं कि Sociology बेसिकली होती क्या है। Sociology होती है एक मुआशरे में रहते हुए लोगों की आपस में इंटरेक्शन कैसी होती है, उससे उनके सोसाइटी पर क्या असर अंदाज होता है और लोगों पर इसका क्या असर अंदाज होता है, इस चीज़ को और इसकी स्टडी को क्या कहते हैं, Sociology. अच्छा, उसके अलावा Sociology research क्या होती है। Sociological research is the systematic study of people, institutions और social phenomena using measurement techniques such as surveys, interviews, focus groups, ethnography और कॉम्प्रिहेंसिव एनालिसिस ऑफ टेक्स्ट। तो इसको भी सिंपल अल्फाज में बयान कर दूं कि Sociology तो होगी कि लोगों एक माशरे में रहते हैं, लोगों का आपस में किस तरह इंटरेक्शन होती है, किस तरह वो आपस में कम्युनिकेट करती हैं और किस तरह एक दूसरे पर असर अंदाज होते हैं और किस तरह वो एनवायरनमेंट या एक माहौल या जो सोसाइटी है उसको कैसे डेवलपमेंट उसकी होती है, इसको Sociology कहते हैं। और इसकी रिसर्च करने के जो तरीका का तो उसको कहा जाता है Sociological research. Sociological research क्या होती है, <clears throat> ये आपने सुना होगा मुख्तलिफ़ किस्म के इंटरव्यूज़ किए जाते हैं लोगों के, उसके अलावा सर्वेज किए जाते हैं, कोई ना कोई रिकॉर्ड बनाया जाता है, कोई क्या होती है <clears throat> ग्राफ बनाए जाते हैं।
कि फ़लाँ इलाके के लोगों का रुझान क्या है, उनमें कौन कौन सी, फॉर एग्जांपल अगर आप देखें कि पाकिस्तान में में सिगरेट पीने के क्या, कितने लोग सिगरेट पीते हैं, तो उसके लिए क्या बाकायदा सर्वे करना पड़ेगा आपको। उसके अलावा आप दुकानों पर विज़िट करेंगे, लोगों की एज काउंट करेंगे कि कितनी एज, कौन कौन सी वजूहात होती हैं जिससे वो इस तरफ आते हैं। या फिर इसके अलावा आप देख लें कोई क्राइम देख लें कि चोरी चोरी वगैरह किस इलाके में ज़्यादा होती है, किस में, इसके लिए उस उन इलाकों के आपको सर्वे करने पड़ते हैं या लोगों के इंटरव्यूज लेने पड़ते हैं, या कोई ऑलरेडी अगर कोई सर्वे हुआ है तो उसके बाकायदा आपको ग्राफिंग करनी पड़ती है कि फ़लाँ इलाके में उसकी, उसके लिए आपको बाकायदा जिस तरह कोई पाकिस्तान की अगर आप बात लें तो ये जो क्राइम स्पेशल वो जो ब्रांचें हैं, ख़ास तौर पर जो एडमिनिस्ट्रेशन है या पुलिस डिपार्टमेंट है, वहाँ से आप इनके इंफॉर्मेशन ले सकते हैं कि किन इलाकों में चोरी की रेशो ज़्यादा है। उसके अलावा वजूहात के लिए आप बाकायदा उन इलाकों को विज़िट कर सकते हैं, वहाँ के लोगों के इंटरव्यू ले सकते हैं और उनसे इंफॉर्मेशन ले सकते हैं, उनकी राय को भी मालूम कर सकते हैं। इस तरह क्या होता है, आप एक सोशियोलॉजिकल टॉपिक के ऊपर रिसर्च कर रहे होते हैं। या इसके अलावा आप <clears throat> मुख्तलिफ आजकल तो आपने देखा कोई गूगल को यूज़ कर लें या यूट्यूब या कोई जिस तरह व्हाट्सएप ही आप कॉल करते हैं तो कॉल के लास्ट पर वो आपको पूछते हैं कि भाई ये क्वालिटी आपको कैसी लगी कॉल की, बेहतर थी या एवरेज थी या या बेहतर नहीं थी। इस तरह वो एक सर्वे सा एक डेमो सा ले लेते हैं आपसे, तो इसको बाकायदा वो बाद में इसको किसी रेफरेंस के तौर पर भी यूज़ करते हैं भाई हमें फलां इतने यूज़र्स ने ये कहा कि बहुत गुड है, एक ने कहा कि एवरेज है, एक ने कहा कि ठीक नहीं है, तो इनसे वो क्या करते हैं उसको बेहतर करते हैं। तो इस तरह पाकिस्तान में मुख्तलिफ NGOs की आप देखते हैं रिपोर्ट में पाकिस्तान को रिश्वत के मामले में इतने नंबर पर है, और जो ह्यूमन राइट्स वाली मूवमेंट्स हैं वो कि फ़लाँ पाकिस्तान इतने नंबर पर है, इतने में से इतने नंबर, वो किस तरह करते हैं, वो इसी तरह के सर्वेज वगैरह के बेसिस पर करते हैं। तो अभी इनको मज़ीद डीप जाने से पहले मैंने जस्ट आपको सिंपल सा इसका इंट्रोडक्शन दे दिया। चलिए अब इसको मज़ीद देखते हैं। रिसर्च की जो मेथड्स होते हैं या approaches होती हैं तीन तरह की होती हैं। फर्स्ट होती है qualitative, quantitative and mixed methods. Qualitative ये बेसिकली ये वर्ड से निकला है क्वालिटी से। इधर मैं इसको लिख देता हूँ क्वालिटी और इसको लिख देता हूँ quantity, quantity और इसको इसको लिखने की जरूरत। अच्छा क्वालिटी, आप quantitative मेथड को देखें ना, ये जिस किस्म की क्वालिटी होती है, जब किसी चीज़ की क्वालिटी देखनी हो, यानी कि उसके मयार को देखा जाता है, कोई मयार बिल्कुल प्योर हो, उसमें quantity नहीं देखी जाती, क्वालिटी देखी जाती है। जिस तरह कोई कपड़ा आप खरीदते हैं दुकान से जाकर, आप देखते हैं अच्छी क्वालिटी का हो, या एक दुकानदार कहते हैं भाई इतने पैसे में मैं आपको दो चीज़ें दे देता हूँ, तीन दे, वो quantity में आ जाती चीज़, क्वालिटी वहाँ पर कंप्रोमाइज़ हो जाएगी। तो क्वालिटी को मैं सिंपल वर्डिंग में बता दूँ, qualitative मेथड में क्या होता है कि आप डायरेक्ट बात करने की कोशिश करते हैं, यानी कि फॉर एग्जांपल अगर मुझे कोई टास्क दिया गया है कि फ़लाँ इलाके के लोग, लोगों में कोई ख़ास कोई रुझान है किसी बात के मुतल्लिक, या कह लें कि तास्सुब भी है अगर, या मैं आप सुना होता है कि आपस में इंटर प्रोविंशियल जो तास्सुब होता है, जिस तरह सिंध के लोगों का पंजाब के बारे, पंजाब के लोगों का सिंध, तो इसके लिए मैं अगर पंजाब में रह रहा हूँ तो मुझे चाहिए कि मैं सिंध में जाकर उन लोगों के इंटरव्यूज़ लूँ, वहाँ पर तहकीक करूँ कि पीछे वजह क्या है। ठीक हो गया, मैं खुद जाके सर्वे करूँ, खुद जाके इंटरव्यूज़ लोगों के लूँ, उनकी डिस्कशन देखूँ, वहाँ पर जो कल्चर, अगर वहाँ पर तास्सुब है तो उसकी वजूहात को खुद पॉइंट आउट करने की कोशिश करूँ, तो ये qualitative research आ जाएगी। और इसके अलावा अगर आप quantitative, quantitative में भी ये नहीं कह सकते कि बिल्कुल भी कंप्रोमाइज़ किया जाता है, वो भी ठीक होता है। इसमें क्या है, इसमें quantity देखी जाती है। Qualitative में फॉर एग्जांपल मैं जाऊंगा सिंध में, मैं केपीके में जाऊंगा, वहाँ के लोगों को मैं कह लें कि पाँच, दस या बीस लोगों को मुंतखब करूंगा, फिर उन्हीं पर रिसर्च करूंगा, वहीं से इंफॉर्मेशन। और जो quantitative मेथड होता है उसमें quantity को देखा जाता है कि quantity बहुत ज़्यादा हो। इसमें क्या होता है, हज़ारों में हज़ारों लोगों को या इससे भी ज़्यादा लोगों को आप सर्वे करते हैं, इंटरव्यू लेते हैं, उससे कि बहुत बड़ी एक तादाद में आपके पास रिव्यू आ जाते हैं, तो इससे भी आप बेहतर एक रिजल्ट निकाल सकते हैं। तो इसको कहा जाता है quantitative. जिस तरह के मैंने आपको बताया कि व्हाट्सएप वाले या व्हाट्सएप की तो वाज़ेह मिसाल है ना, मैंने कभी समटाइम व्हाट्सएप पे अगर कॉल करूँ या तो या वीडियो कॉल करें तो उसके लास्ट पे वो पूछते हैं कि क्वालिटी कैसी थी। तो ये quantitative इतने ज़्यादा यूज़र की जब उनके पास रिव्यूज़ जाएंगे तो ये एक quantitative मेथड में ये बेसिकली एक ग्राफ की शक्ल में होते हैं। ये मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखिए, ये हो गया qualitative research और ये हो गया quantitative. Qualitative में क्या होता है, डायरेक्ट इंटरव्यूज होते हैं, फोकस ग्रुप होते हैं कि एक भाई एक ग्रुप हो गया उसमें डिस्कशन करवाई जाती है और आप उनसे क्वेश्चन वगैरह भी कर सकते हैं। उसके अलावा एथनोग्राफी होती है, केस स्टडीज़ होती है कि एक मखसूस केस ले लें आप या एक दो केस ले लें। उसके बाद लिटरेचर रिव्यू होता है। ये हो गया qualitative research. और इसके अलावा quantity में क्या होता है, quantity को ज़्यादा देखा जाए, तादाद को। इसमें सर्वेज किए जाते हैं बहुत ज़्यादा तादाद में। उसमें सेकेंडरी डाटा होता है, यानी कि किसी और की रिसर्च वगैरह की हुई या आप उनके रेफरेंसेस को यूज़ करते हैं। उसके अलावा ऑब्जर्वेशनल रिसर्च की जाती है, एक्सपेरिमेंट्स किए जाते हैं बड़े पैमाने पर, कंटेंट एनालिसिस किया जाता है।
तो यहाँ तक तो हो गया। चलो, qualitative research methods consist upon interviews, observations, questionnaire and focus group, whereas qualitative research methods are comprised of surveys, demographics. अच्छा, ये quantitative है। अच्छा, सर्वेज, डेमोग्राफी, स्टैटिक्स, स्टैटिक्स को काफ़ी इधर वर्ड यूज़ होता है। स्टैटिक्स क्या होती है? बाकायदा एक ग्राफिंग होती है कि ठीक हो गया, सोशल नेटवर्क एटसेट्रा। अच्छा, यहाँ तक तो ये मैंने आपको सिंपल अल्फाज में बता दिया कि ये क्या होती है, qualitative क्या होती है, quantitative क्या होती है, इनका बेसिक जो डिफरेंस क्या होता है। ठीक हो गया, मैंने आपको सिंपल अल्फाज में समझाने की कोशिश की है। अगर आपको मज़ीद कोई प्रॉब्लम हो तो यहाँ पर आप इसको थोड़ा बहुत अंडरस्टैंड कर सकते हैं। अक्सर जो पूछा जाता है ना क्वेश्चन, वो यही पूछा जाता है कि इसकी टाइप्स कौन सी हैं, उनका मेजर डिफरेंस क्या आता है। ठीक हो गया, जो अक्सर स्टूडेंट्स को मसला होता है वो यहीं पर हो जाता है कि उनको qualitative और quantitative में डिफरेंस नहीं करना आता। मैं आपको फिर दोबारा इधर डेफिनेशन समझा दूं इसकी, किधर गई है इसकी qualitative research. तो इसमें आपने जो डिफरेंस बताना वो यही है, qualitative research methods consist upon interviews, observations, questionnaire and focus groups. ये इसके आपने डेफिनेशन याद रखनी है, ये वाली। उसके अलावा quantitative research methods are comprised of surveys, demography, statistics, social networks. ठीक हो गया, इसमें quantity को देखा जाता है, इसमें quality को। तो लाजमी बात है, quality को देखने के लिए आपको खुद इंटरव्यू करने पड़ेंगे, खुद ऑब्जर्वेशन करनी पड़ेगी, खुद ही क्वेश्चन के करने पड़ेंगे, खुद ही फोकस ग्रुप को अरेंज करना पड़ेगा। And some and in quantitative research में क्या होगा, quantitative research में होता है आपको सर्वेज लेने पड़ेंगे। सर्वेज ऑलरेडी हुए होते हैं, किसी न किसी ने काम किया होता है, डेमोग्राफिक आपको डाटा मिल जाता है, स्टैटिक्स मिल जाती हैं, या आप करवाते भी एक बड़े पैमाने पे, यानी कि आप सौ लोगों से आप का इंटरव्यू तो नहीं कर सकते। यानी एक आप स्टूडेंट हैं, आप किसी यूनिवर्सिटी का आपको थीसिस तैयार करना है, आप सौ, दो सौ, चार सौ लोगों का इंटरव्यू नहीं कर सकते। तो आप सिंपल एक दो कुछ पॉइंट्स लिखेंगे कि आपकी स्मोकिंग के बारे में क्या राय है, स्मोकिंग करनी चाहिए कि नहीं करनी चाहिए, इसको कैसे रोका जा सकता है और इसकी वजूहात क्या है। आप सिंपल से पाँच सात क्वेश्चन बनाते हैं, तो उनको जाकर आप लोगों के से उसकी राय ले लेते हैं यस और नो की सूरत में, यस और नो, यस और नो, यस और नो। ये हो गया qualitative. और quantitative research में क्या होता है, quantitative research में होता है आप डीपली इसमें जाते हैं, आप बिल्कुल आज़ादाना तरीके से डीपली जहाँ तक होता है आप इंफॉर्मेशन गैदर करने की कोशिश करते हैं। तो quantitative में दो चार क्वेश्चन हो गए, उसके ऊपर राय ले ली, या यस और नो, यस और नो कि ठीक है, नहीं है, होना चाहिए, हो, नहीं होना चाहिए, आप गवर्नमेंट से मुतमईन हैं कि नहीं हैं।
या फिर कौन सी गवर्नमेंट ज़्यादा बेहतर है। इस तरह के सिंपल येस और नो के आप राय ले लेते हैं। लेकिन qualitative में क्या होता है, qualitative में आप पूछते हैं कि भाई कौन सी गवर्नमेंट बेहतर थी। आप चंद लोगों को लेते हैं सैंपल के तौर पर, वो आपके एज अ सैंपल होते हैं। आप उनसे इंफॉर्मेशन लेते हैं कि भाई फलां गवर्नमेंट क्यों बेहतर नहीं थी, उसमें क्या उन कौन से फ्लॉज थे और किन वजूहात की वजह से वो फेल हुई, या इसकी कामयाबी के पीछे कौन सी वजूहात हैं कि पाकिस्तान में कौन सा सिस्टम बेहतर है, फेडरल है या पार्लियामेंट। आप इसके डीपली जाते हैं, उसकी वजूहात लेते हैं, उनसे पूछते हैं। आप खुद से राय नहीं देते, आप उनसे पूछते हैं, उनकी राय लेते हैं। तो इसके ऊपर बाकायदा फिर फाइनल आप एक कंक्लूजन बनाते हैं, वो आपके एक थीसिस हो जाता है। तो ये इसकी बेसिक डिफरेंस है। इसके Advantages of Qualitative research क्या क्या होते हैं। It becomes possible to understand attitude. ये डायरेक्टली एटीट्यूड को आप अंडरस्टैंड कर सकते हैं क्योंकि आप डायरेक्ट इंटरव्यू करते हैं, डायरेक्ट आप क्वेश्चन करते हैं किसी पर्सन से, आप ज़्यादा से ज़्यादा डाटा ले सकते हैं। It is content creator, ठीक है, आप कंटेंट बहुत ज़्यादा आपके पास इकट्ठा हो जाता है। It saves money, it can provide insight that are specific to an industry. ये किसी इंडस्ट्री फॉर एग्जांपल एक, एक आइसक्रीम बनाने वाली कह लें कोई कंपनी होगी, एक साबुन बनाने वाली या एक शैम्पू बनाने वाली, तो वो क्या होती है, वो लोगों से रिव्यू लेती है। वो कहते हैं भाई मुझे तो सनसिल्क का जो शैम्पू वो अच्छा लगता है। वो मुझे वजह, वजह क्या है, वो कहते हैं यार वो उसका कलर ऐसे होता है या वो उसके ये ये प्लस पॉइंट्स हैं। तो इस तरह वो दूसरी जो कंपनी है वो, वो देखती भाई हमारे शैम्पू में ये ये नेगेटिव पॉइंट्स लोगों यहाँ के लोगों के रहने वाले, हर इलाके के हर जो एरिया होता है वहाँ के लोगों की राय मुख्तलिफ होती है, ठीक है। ये नहीं होता कि एक चीज़ यहाँ इस इलाके में पसंद की जाती है तो फलां इलाके में भी पसंद की जाएगी। तो हर इलाके को वहाँ पे अगर आप डीप जाकर उनसे research करेंगे तो आप पर ये चीज़ें या हो जाएंगी। It can provide insight that are specific to an industry. इससे क्या होता है, इंडस्ट्री को फ़ायदा हो जाता है। और क्वालि quantitative में ही अगर इस चीज़ को देखा जाए तो quantitative में क्या होता है, वो यस और नो, भाई मैं सनसिल्क यूज़ करता हूँ, मैं ये पैंटीन यूज़ करता हूँ, मैं हेड एंड शोल्डर यूज़ करता हूँ, मैं डव यूज़ करता हूँ, इस तरह। इससे क्या होगा, जस्ट आपको एक, एक quantitative मिलेगी कि भाई दस लोगों में से एक बंदा करता है डव, दो बंदे करते हैं सनसिल्क, तीन करते हैं हेड, तो जिस इसमें quantity मिलेगी। लेकिन qualitative में क्या होगा, आप इसको डीपली जाकर अंडरस्टैंड करेंगे कि किन वजूहात की वजह से ऐसा बंदे वो कर रहे हैं, ठीक हो गया। इससे क्या होता है कि इंडस्ट्री को बहुत फ़ायदा होता है। It allows creativity to, to be driving force. इससे क्या होता है, वो अपनी चीज़ में क्रिएटिविटी लाते हैं।
It is a process that is always open ended. It is it incorporates the human experience. Human experience जो इंटरव्यू ले रहा है उसका भी बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस इंक्रीज होता है। It has flexibility, it offers predictive qualities, it allows for humans to play a role, it can be based on available data, incoming data or other data formats. It allows for detail oriented data to be collected. Disadvantage क्या है? It is not a, ये भी नेक्स्ट भी है तो चलिए disadvantages of qualitative research. It is not statistically representative form of data collection. It relies upon the experience of the research. ये इसके disadvantages चल रहे हैं अभी। It can lose data. It may require multiple sessions. It can be difficult to replicate result. It can create misleading conclusions. It can be influenced by researcher bias. It may not be accepted. It creates data that is difficult to present. It creates data with questionable values. चलिए मैं इसको सिंपल अल्फाज में बताता हूँ इसके डिसएडवांटेजेस क्या होते हैं। इसके सबसे पहला डिसएडवांटेज ये है कि जो रिसर्च कर रहा है पर्सन उसका अपना बायस होता है, हो जाता है, क्योंकि वो क्वेश्चन इस तरह से बनाता है कि उसको उसी के मुतल्लिक स्पेसिफिक आंसर को पसंद करता है और सम टाइम जो उसके मुतल्लिका नहीं होते वो उनको क्या लेके स्किप कर जाता है। उसके अलावा क्या होता है कि आपने qualitative research तो कर ली, आपके पाँच छः सात पाँच से सात लोग हैं जिनके ऊपर आपने रिसर्च की है, लेकिन जो आपके पास डाटा आया उनसे वो ये तो नहीं आप उससे कहते कि भाई ये एक ओवरऑल लोगों की यही थिंकिंग है, ये यही उनकी राय है कि एक इलाके में फॉर एग्जांपल आप एक सिटी में रह रहे हैं, वहाँ पर एक आबादी है पचास लाख से साठ लाख तक, तो आप किस तरह पाँच से सात लोगों की राय को पचास से साठ लोगों की राय राय शुमार कर सकते हैं। ठीक हो गया। समटाइम्स इस, इस चीज़ को लोग बिलीव नहीं करते कि भाई ये तो पाँच से सात लोगों की राय है, हम इसको नहीं, ये वो इसलिए वो quantitative को प्रेफर करते हैं। ठीक हो गया। तो इसके अलावा वो कहते हैं कि इसके लिए टाइम भी बहुत ज़्यादा ज़ाया हो सकता है, आप मल्टीपल सेशंस करते हैं लोगों के साथ, और इसके अलावा ये इसकी जो कंक्लूजन है वो समटाइम मिसलीडिंग हो जाती है। ठीक हो गया। और इसके अलावा <clears throat> कि इस डाटा को प्रेजेंट करना बहुत मुश्किल होता है। Quantitative में क्या होता है, यस और नो होता है, हाँ कि ना, इस तरह की को आप सिंपली रिप्रेजेंट करते कर सकते हैं। But in case of qualitative it's hard to present.
Lessens the value of data mining. अच्छा, Advantages of quality quantitative, और इसमें एक और मैंने मेथड बताया था मिक्स मेथड, उसको मैं चले नेक्स्ट अभी डिस्कस करता हूँ, पहले इसको देख लें। Advantages of quantitative research के क्या आता है? Companies self esteem, rapid data collection, randomized models, fortnight scrutiny, repeatable and trustworthy anonymous research. Quantitative में क्या होता है कि आपके पास बहुत ज़्यादा तादाद में एक लोगों के रिव्यूज़ होते हैं, तो उसको क्या होता है वो आपके लिए ज़्यादा फ़ायदेमंद भी हो जाती है कि आप अपने कस्टमर से डायरेक्ट राय ले लेते हैं कि भाई आप कौन सा शैम्पू इस्तेमाल करते हैं, वो कहते हैं भाई हम ये वाला करते हैं, ठीक हो गया। आपके पास एक हज़ार लोगों का डाटा आ गया कि कौन सी प्रोडक्ट यूज़ करते हैं और उसमें आपकी प्रोडक्ट को कितनी ज़्यादा वो अहमियत देते हैं, ठीक हो गया। इससे एक quantitative research मिल जाती है। उसके बाद आप उसको qualitative research पर भी लेकर जा सकते हैं, लेकिन इससे पहले ये quantitative research का बहुत ज़्यादा फ़ायदा होता है कि आपको पता तो चलता है कि भाई आपके ऑलरेडी कितने यूज़र्स हैं इस प्रोडक्ट को यूज़ कर रहे हैं, ठीक हो गया। उससे एक दूसरा डाटा बहुत रैपिडली कलेक्ट हो जाता है आपके पास। जिस तरह मैंने आपको बताया कोई ऑनलाइन कोई एप्लीकेशन है वो इस तरह ऑनलाइन ही आपसे रिव्यू मांग लेती है। और इसके अलावा रैंडमाइज मॉडल आपके पास बहुत ज़्यादा तादाद में लोगों की राय आ जाती है। रिपीटेबल एनोनिमस research होगी। अच्छा, डिसएड इसमें क्या होता है, इसमें बायस नहीं होता। सबसे बड़ा जो इसका एडवांटेज है, इसमें रिसर्चर जो होता है उसका डायरेक्ट उसके साथ किसी भी किस्म का लिंक नहीं होता है। एक बाकायदा कुछ क्वेश्चनेयर बने होते हैं, आप उनको भेजते हैं, वो पाँच सात पर वो उनको सिलेक्ट करके आपको भेज देते हैं कि मेरी भाई ये राय है, ऐसा होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए, आप इसको पसंद करते हैं कि नहीं करते हैं, इस तरह ये होगी। डिसएडवांटेज क्या है quantitative research के? इनसिक्योर आंसर, ठीक हो गया, peculiar situation, cost, no follow up, wrong detection, ठीक हो गया। ये इसके हैं नेगेटिव पॉइंट्स। इसमें सबसे जो मेजर जो कि आप की कॉस्ट भी बहुत ज़्यादा ज़ाया होगी। आजकल तो कह ले कि डिजिटलाइजेशन का दौर है, इससे तो कम है। उससे क्या होगा कि अगर आपके पास कोई यस और नो का कोई आएगा तो वो आपके डाटा सर्वर पर अपलोड हो जाएगा, तो इससे इतने ज़्यादा वो कह ले कि डाटा कॉस्ट का तो नहीं मसला होता, लेकिन अभी इतने ज़्यादा एडवांटेज तो नहीं आया अभी तक, तो जस्ट वो पेपर वर्क पर काम हो रहा है, ख़ास तौर पर हमारे कंट्रीज में जो अभी डेवलपिंग कंट्रीज़ हैं। उसके अलावा advantages of mix method research. अच्छा, सबसे पहले मैं आपको इसको डिस्कस करने से पहले बता दूं कि मिक्स मेथड होता क्या है और इसके बारे में भी मोस्टली पूछा जाता है। मिक्स मेथड होते हैं qualitative और quantitative research, इन दोनों को यूज़ करके जो research की जाती है, कोई ऐसी research जिसमें इन दोनों मेथड को यूज़ किया जाता है उसको कहा जाता है mixed methods. ठीक हो गया, तो इसे आपने कभी भी कंफ्यूज नहीं होना। बेस्ट ऑफ बोथ वर्ल्ड्स। चलो इसको पहले मैं डिस्कस कर दूं।
फॉर एग्जांपल आप देखें ना कि एक बंदे ने एक रिसर्च करनी है किसी टॉपिक के ऊपर, अभी मेरे माइंड में कोई एग्जांपल तो नहीं आ रही, लेकिन अगर किसी ने फॉर एग्जांपल कोई एग्जाम रिसर्च करनी है तो कौन सी मैं एग्जांपल दूँ, चलें आप स्मोकिंग के ऊपर ही देख लें। स्मोकिंग के लिए तो मैं पहले देखता हूँ कि भाई पाकिस्तान में सर्वे किया जाता है कि कितने परसेंट लोग करते हैं, तो इसके लिए हज़ारों या हज़ार काफ़ी हज़ार लोगों को के एक quantitative मेथड से उनकी रिसर्च की जाती है। वो एक सिंपल सा एक ग्राफ होगा, क्वेश्चन होगा कि आप स्मोकिंग करते हैं या नहीं करते। कह लेंगे एक हज़ार लोगों पर रिसर्च की, उसमें से कह लें कि एक सौ लोगों ने कहा कि भाई हम स्मोकिंग करते हैं। यहाँ तक तो हो गया quantitative रिसर्च हो गया, ठीक हो। अब मैं कहूँगा भाई ये तो इससे तो कोई इतना ज़्यादा रिसर्च नहीं हो। अब मैं कहता हूँ कि भाई ये जो लोग हैं सौ, इनमें से मैं दस या पंद्रह लोगों को निकालता हूँ, ठीक हो गई, या कह लें कि इनमें से पांच लोग इनमें से लेता हूँ, पांच लोग उनमें से जो स्मोकिंग नहीं करते, ठीक हो गया। ये हो गए मेरे पास दस लोग। उन दस लोगों में जो पांच लोगों से मैं पूछूंगा कि भाई आप स्मोकिंग क्यों करते हैं, किस तरह आपने स्मोकिंग करना शुरू किया, क्या आप इसको भी जारी रखना चाहते हैं या आप छोड़ना चाहते हैं, अगर छोड़ना चाहते हैं तो किन वजूहात की वजह से क्या आप इसको लाइक नहीं करते, क्या आपको कोई फोर्स करता है, भाई कौन सी वजह है कि फिर आप छोड़ना भी चाहते हैं छोड़ भी नहीं रहे। उसके अलावा ऐसे लोग जो स्मोकिंग नहीं कर रहे तो आप उनसे पूछे कि आप स्मोकिंग क्यों नहीं करते, उनसे डिसएडवांटेज पूछे इस चीज़ की, और पूछे कि जो लोग सिगरेट शुरू करते हैं उनकी वजह, उनसे भी आप वही वाले काउंटर क्वेश्चन कर सकते हैं। तो इससे क्या होता है, मिक्स मेथड से आप दोनों मेथड्स को यूज़ करते हुए एक, एक ज़्यादा अच्छा और मयारी कह लें कि रिसर्च मॉडल तैयार कर लेते हैं, ठीक हो गया। कह लें कि मिक्स मेथड के सबसे ज़्यादा एडवांटेजेस हैं, आप जितने चाहे मर्जी लिख लें। तो मैंने सिंपल से इधर लिख लिया मेथड फ्लेक्सिबिलिटी, यानी इसमें बहुत ज़्यादा फ्लेक्सिबिलिटी होती है, आप quantitative qualitative दोनों को यूज़ करते हुए इसको बेस्ट ऑफ बेस्ट रिजल्ट निकाल लें, ठीक हो गया। Best of both worlds analysis, ठीक हो गया। इसके दोनों तरीके से अच्छा बेस्ट रिजल्ट। आपको अगर पूछा जाए कि quantitative और qualitative इन दोनों में से कौन सा बेस्ट सूटेबल मेथड है, देन आप उसको मिक्स मेथड ही प्रेफर करें और इसके ऊपर राय दें। पहले quantitative फिर qualitative दोनों को बता, दोनों के एडवांटेजेस बताएं, फिर बताएं कि इन दोनों में अगर कोई डिसएडवांटेज है तो उनको दोनों को मिक्स करने से वो डिसएडवांटेज को आप निकाल देते हैं, तो इससे जिस सिर्फ और सिर्फ एडवांटेजेस रह जाते हैं, ठीक हो गया। Disadvantages mix method, workload, इससे ये तो होता है कि वर्कलोड ज़्यादा हो जाता है, ठीक हो गया। डिफरेंसिंग और कॉन्फ्लिक्टिंग रिजल्ट, ये इतना इशू नहीं है, ठीक हो गया। ये होता है कि वर्कलोड ज़्यादा हो जाता है और समटाइम जो इनके आपस में कोई तजाद हो जाता है, कन्फ्लिक्ट रिजल्ट हो जाता है, तो आप इसको भी बेहतर कर सकते हैं इसलिए। तो ये मैंने सोचा कि चलो सिंपल है, इसका ये दोनों लिख देता हूँ।
तो अगर मज़ीद आपको कोई क्वेश्चन पूछना हो देन काइंडली आप कमेंट में मुझे बता सकते हैं। अगर मुझसे समझाने में कोई मिस्टेक हो गई है या कोई चीज़ रह भी गई है देन काइंडली उसको भी आप कमेंट में मुझसे पूछ सकते हैं। अल्लाह हाफिज़।